हाई दूस्तों, आइ टिक में आप सभी लोगों का स्वागत है भाई अगर आप एक इंस्टाग्राम यूजर है डेली इंस्टापर एक्टिव रहते हैं डेली इंस्टापर फोटो गर अप्लोड करते रहते हैं तो भई आपको तो यह पताए होगा कि इंस्ट्राग्राम पर हजारों नहीं, लाखों नहीं, करोडों ऐसे एकाउंट है, जिन एकाउंट को इंस्ट्राग्राम ने वेरिफाई किया हुआ है, उन एकाउंट के आगे आगे आपको एक blue tick mark देखने को मिलेगा, बट अगर मैं बात करूँ किसी normal user की, तो वो बंदा तो famous है नहीं, वो तो कोई celebrity है नहीं, तो वो बंदे का तो एकाउंट कभी भी verify नहीं होगा, बट tension नहीं लेने का, आप सिर्फ 2 मिनिट मेरे को दो, 2 मिनिट में मैं भी आपको blue tick mark लगा के दिखाता हूँ, यह नहीं बता रहा हूँ कि आपका account verify कैसे होगा, और verify page कैसे मिलेगा, यहाँ पर मैं आपको एक ऐसी trick बता रहा हूँ, जिसका use करकर आप अपने Instagram की profile, photo पर verify tick mark लगा सकते हैं, और यकीन मानिये भाई, एक बार आप try करेंगे, तो आप खूद कहेंगे भाई account verify लग रहा है, और यह इतना रिये लगेगा, कि भाई कोई भी बंदा इससे देखेगा, तो एक second के लिए चौकी जाएगा, और अगर आप अभी देखना चाहते हैं, तो जाईए इस वीडियो के description में, वहाँ पर आपको मेरे Instagram account की link मिल जाएगी, उस पर click करके आप मेरे Instagram account को check कर सकते हैं, और अब जाई रहे हैं तो यार follow भी कर लेना, और एक बात जान लीजिए कि इस trick को में क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि देखिए बाई Instagram तो हमारे account को verify करेगा, तो क्यों ना हम ही हमारी profile photo को verify कर लें, तो अगर आपकी सिखना चाहते हैं कि कैसे आप अपने Instagram, Facebook, WhatsApp की profile पर ये blue tick mark लगा सकते हैं, तो वीडियो का इंटेक जोर से देखना है, तो चलिए, यहाँ पर मैं आपको time pass पर करता हूँ, की सबसे खास बात ये है कि ये app आपके profile photo के आसपास एक ring add कर देगी, तो यहाँ पर आपको ठेर सारी और अलग अलग तरकी ring देखने को मिल जाएगी, फिलाल अभी हम यहाँ पर बात करने वाले हैं blue tick की, तो blue tick के लिए simple है आपको यहाँ पर page में जाना होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं blue tick mark वाली एक दो ring तो है, एक yellow tick mark की, एक green tick mark की और भी कुछ यहाँ पर ring देखने को मिल जाती है, बट फिलाल अभी हम इस पहले ring पर click करेंगे, जैसे हम यहाँ पर click करेंगे, इसके बाद आपको यहाँ पर एक plus का icon देखने को मिल जाएगा, simple है, आप plus वाला icon पर click करें, और जो भी आपकी profile photo है, उसे आप select कर लें, तो यहाँ पर मैं एक profile photo select कर लेता हूँ, profile photo select करने के बाद simple है, आप इसे यहाँ से zoom in, zoom out कर सकते हैं, तो यहाँ पर मैं इसे थोड़ा सा set कर लेता हूँ, और यहाँ पर काम हो चुका है complete, save पर click करेंगे, और यह हो जाएगा हमारा photo gallery में save, अब करना क्या है, आप simple है, आपको अपने Instagram account को open करना है, और वहाँ पर जाकर इस photo को profile में जाकर add कर देना है, तो चलि मैं आपको करके दिखा देता हूँ, तो हम आ चुके Instagram के account पर simple edit profile पर जाएंगे, change profile photo पर click करेंगे, और sorry मैंने गलत कर दिया, change profile photo पर new profile photo पर जाएंगे, और यहाँ पर हमारा already photo बना हुआ आ चुका है, तो यहाँ से आप इस एक्जिस्ट कर सकते हैं, यह से थोड़ा सा बड़ा छोटा कर सकते हैं, मैं कुछ इस तरह से कर रहा हूँ, बट यहाँ पर देख सकते हैं, हमारी profile photo पर blue tick mark जो यह वो लग जाएगा, लाइक कुछ इस तरह से लग रहा है न, awesome, और इसी तरह से आप उसी profile photo को अगर facebook पर लगाना चाहें, तो facebook की profile photo पर लगा सकते हैं, अगर आप whatsapp की profile photo पर लगाना चाहें, तो वहाँ पर भी लगा सकते हैं, तो काफी कमाल के और awesome तरह से ट्राइ करना तो link आपको इस वीडियो के description में मिल जाएगी, तो आसा करता हम दोस्तों आपको इस वीडियो काफी पसना है होगा, पसना है ता प्लिज आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, जसे वहाइगा जुज कमाल कीजिएगा,